नमस्कार दोस्तों, Big Bull marketing के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद। तो गाइस, आज हम डिस्कस करेंगे HFCL के बारे में। आपको इस शेयर के साथ क्या करना चाहिए, करंट जो मार्केट सिचुएशन है, क्या आपको इस शेयर में निकल जाना चाहिए या अभी भी अपनी पोजीशंस होल्ड करनी चाहिए या एवरेज में बाइंग करनी चाहिए या नहीं, सारा हम आपके लिए क्लियर कर देंगे। तो वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। तो गाइस, सबसे पहले जो है कंपनी के फंडामेंटल्स के बारे में बात करें तो कंपनी का स्टॉक नहीं ज़्यादा ओवरबॉट जोन में है गाइस, ना ही एएसएम के किसी रेड फ्लैग लिस्ट में। कंपनी की जो annual growth rate, profit generation, revenue growth rate, cash flow statement, income flow statement जो है सारे के सारे पॉजिटिव में गाइस। कंपनी की जो डेप्ट टू इक्विटी, आरओई और अर्निंग पर शेयर है वो भी काफ़ी अच्छी है। सो गाइज, आप देख सकते हैं शेयर जो था अपने मूविंग एवरेज जो इसका प्राइस एक्शन था उसके ऊपर जो है ट्रेड करना शुरू कर चुका था, लेकिन उसके बाद आपको पता है मार्केट में एक नेगेटिव सेंटीमेंट बना और एक नेगेटिव माहौल बना जिसकी वजह से हमें जो है शेयर अपना मूविंग एवरेज को ब्रीच करता हुआ दिख रहा है। तो गाइस, मेरे आपको यही राय रहेगी, कंपनी का जो शेयर है एक तगड़ा जो है कंसोलिडेशन फेज बना रहा है, अपना एक तगड़ा जो है बेस बना रहा है और यहाँ से ये ज़रूर ब्रेकआउट देगा गाइस। एक तो गाइस कंपनी के बिजनेस पर्सपेक्टिव काफ़ी पॉजिटिव है, ऊपर से गाइस कंपनी को जो है बड़े-बड़े ऑर्डर मिल रहे हैं और कंपनी का एबिटा काफ़ी बढ़िया है गाइस, कंपनी की प्राइस टू अर्निंग रेशियो काफ़ी बढ़िया है। तो गाइस इसमें कोई भी जो है सेंस नहीं बनती शेयर की टूटने की, क्योंकि गाइस मार्केट चाहे टूटे पर टेलीकॉम सेक्टर में ऐसी कोई मंदी है ही नहीं गाइस। आपको पता है टेलीकॉम सेक्टर कितना बूम कर रहा है और इस शेयर को तो कि जो ये कंपनी है इसे तो कंटिन्यूसली जो है ऑर्डर्स मिलते जा रहे हैं। तो गाइज़ मैं आपको अभी भी कह रहा हूँ, इस कंपनी के वहाँ एडवांस में ही दो साल के ऑर्डर जो है पड़े हुए हैं, इनका वहाँ कैश भी बहुत ज़्यादा है। तो ये सारी जो है स्पेकुलेशंस हैं, कोई सर पैर नहीं है गाइज़। मार्केट में जो है ये शॉर्ट पोजीशनें बन रही है, खासकर जो HFCL जैसे शेयर है। तो मैं आपको यही राय दूंगा, ये बहुत बढ़िया बात है, आपको डिप्स जो है इसमें बाय करने का जो है चांस मिल रहा है, तो आप जो है इस शेयर में डिप्स को बाय कीजिए और आप लोग जो है इस शेयर में अपनी पोजीशंस को एज अ लॉन्ग साइड जो है होल्ड करके रखिए। तो मैं आपको यही राय दूंगा, आप लोग जो है ज़्यादा घबराइए मत गाइस। टेलीकॉम सेक्टर में मंदी नहीं आने वाली और HFCL के वहाँ बहुत ज़्यादा जो है एडवांस ऑर्डर पहले से ही पड़े हुए हैं, तो इन शेयरों में कोई मंदी नहीं आएगी। इनमें जो है वैल्यू, वैल्यू बाइंग होएगी आज नहीं तो कल, और मार्केट भी आज नहीं तो कल स्टेबल होगा। कंटिन्यूसली जो है फॉल मार्केट में हमें देखने को नहीं मिलेगा। तो मैं आपको यही राय दूंगा, आप लोग जो है बेफिक्र होकर जो है HFCL पे पोजीशन बनाइए। कंपनी का एबिटा काफ़ी बढ़िया है गाइस, कंपनी के profit generation, revenue growth rate वगैरह सारा जो है पॉजिटिव है गाइस। और कंपनी जो है फ्यूचर में भी काफ़ी जो है बड़े-बड़े ऑर्डर अपने अंडर लेगी। और आपको पता है कंपनी का जो बिजनेस है फाइबर ऑप्टिक्स जो है बनाती है गाइस, फाइव जी ब्रॉडबैंड वगैरह बनाती है, तो इन सेक्टर में कभी जो है मंदी नहीं आने वाली है। ऊपर से आप देख सकते हैं गाइस जो वॉल्यूम्स है यहाँ पे काफ़ी कम है सेलिंग की। तो मैं आपको यही राय दूंगा, इस शेयर को आप जो है अपने पोर्टफोलियो में ऐड कीजिए। ये फाइव जी शेयर जो है आने वाले सालों में आपको जो है मल्टी बैगर रिटर्न बना के देगा और आउट परफॉर्म करके देगा। तो ज़रूर इस शेयर को अपने रडार पे रखेगा और हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। Thank you guys video देखने के लिए।